पर्मेश्वर का आत्मा आपको बिगेस्ट टेस्टमनी के लिए आपकी लाइफ की जो मेजर जो बड़ी गवाही है पर्मेश्वर का आत्मा आपको उस गवाही के लिए तैयार कर रहा है इसलिए डेवल आपसे खुश नहीं है इसलिए वो अलग-अलग तरह के अटेक्स के साथ आपके उपर अटेक करता चाहे वो आपकी स्पृरिचल लाइफ हो आपका फाइनेंस हो आपके बच्चे हो कियोंकि शैतान को ये चीज़े पूरी तरह से तो नहीं पर उसको अभास होता है और उसको ये मालूम होता है जिस तरह जीजस क्राइस का उसे रौष्णी वो तारा वो ग्लोरी दिखी लेकिन वो कहा है exactly उसे वो नहीं दिखा और बाइबल कहती वो सब दो साल के एक साल के बच्चे दो तिन साल से छोटे बच्चे जो थे वो मरवा दिये गे राजा के दोरा जब जीजस क्राइस का जनम हुआ था और जोशियो ने उनका रास्ता बताया नहीं था और वो आपिस अपने देश चले गए थे उसी तरह से डेवल को मालूम होता है कि आपकी लाइफ में कुछ बढ़िया कुछ बड़ा कुछ बिगेस पक रहा है खुदाबन के दोरा लेकिन उसे ये मालूम नहीं होता कि वो एक्जेक्ली है क्या लेकिन उसे ये मालूम है कि उसको खतम कैसे करना है आपकी लाइफ से अब इश्वास के साथ अटैक के साथ कितना शैतान ने काम करने की कोशिश की पिछले दिनों में जब कलीसिया को ढराया गया पंजाब की कलीसिया को बहुत सी चीज़ों का सामना चाहे सचाई से चाहे मेरे लिए कलेश पैदा करने के लिए वो परचार करते हैं लेकिन हो तो परवेश्वर का परचार ही रहा है और शैतान को ये बात मालूम है कि आपकी लाइफ में क्योंकि आज प्रॉफेटिकली जो मसा मैं चर्च के उपर देख रहा हूं आज जब मैं में था और आप लोगों के लिए मैं प्रेयर कर रहा था तो जो प्रॉफेटिकली मैं मसा आपकी लाइफ के उपर देख रहा हूं वो एक डिगेस केस्टमवनी को पाने का मसा जो है खुदावन की जो विल है उसकी जो नेक्स्ट प्लैनिंग जिसे हम पोल सकते हैं जो जो उसके हार्ट में आप चर्च के लिए है मैं ये आपको बता रहा हूं कि परमेश्वर की स्पिरिट जो है उसका जो आत्मा है वो आपको आपकी लाइफ की बिगेस्ट टेस्टमवनी के लिए तैयार कर रहा है ये परमेश्वर की आने वाले कुछ महीनों में आपकी लाइफ के लिए योजना है